लोक आस्था के महापर्व छठ पूजा को लेकर Bihar के सभी छठ घाटों पर भव्य से भव्य रूप देने का कार्य किया जा रहा है। इसी क्रम में मोतिहारी में लोक आस्था के महापर्व छठ पूजा की तैयारी युद्ध स्तर पर चल रही है। कोविड की वजह से इस बार दो साल के बाद हर्षोल्लास के साथ छठ घाटों को सजाया और छठ पूजा मनाने की तैयारियाँ चल रही है। छठ को लेकर बाजार के साथ ही घाटों तक चहल पहल शुरू हो चुकी है। मोतिहारी के अटल उद्यान घाट पर भी तैयारियाँ लगभग पूरी हो गई है। इस बार लोक आस्था के पर्व, महापर्व छठ पूजा के मौके पर छठ घाटों को विशेष बनाने के लिए यहाँ के युवाओं ने अपने पॉकेट खर्च और जन सहयोग से छठ घाट तालाब और कलाकृतियाँ दीवार पर उकेर कर अलग अलग ही मिसाल पेश कर रही है। शहर के अटल उद्यान तालाबों के दीवारों पर छठ पूजा से जुड़ी कलाकृति बनाई जा रही है, जो कलाकृति न सिर्फ छठ की प्रासंगिकता को दर्शा रही है, साथ ही भगवान बुद्ध, राम मंदिर और अटल जी को भी दीवारों पर उकेरा जा रहा है। इस छठ घाट को Bihar का सबसे भव्य छठ घाट बनाने का प्रयास किया जा रहा है। यहाँ दिखेगी अनुपम कलाकृतियाँ, जिसमें सूर्य देवता को अर्घ देते हुए तो कहीं उगते हुए सूर्य का तो कहीं दंड देते हुए छठ घाट की ओर जाते हुए पेंटिंग करके हर एक दीवारों पर बनाया जा रहा है। इस तालाब के चारों तरफ अनेकों प्रकार के पेड़ पौधे लगाए गए हैं। यहाँ पर मनमोहक दृश्य लोगों की अपनी ओर आकर्षित करते हैं। बताया जाता है कि यह तालाब अंग्रेजों के समय से है। यह पार्क पौने तीन एकड़ के रकबा में है। एक एकड़ में इस तालाब को बेतिया राजघराना ने खुदवाया था। अब इस तालाब को अटल उद्यान पार्क से जाना जाता है। इस तालाब में अधिक पानी होने के कारण इसके चारों तरफ बांस और लोहे के पाइप से ब्रैकेटिंग किया गया है। सिर सोपता और रंग रोपण का कार्य पूरी तरह कर ली गई है। वहीं समाज सेवी मृत्युंजय सिंह ने बताया कि यह सभी दीवारों पर कुछ नए कलाकृतियां बनाए गए हैं। इस घाट को Bihar का सबसे भव्य घाट बनाने का प्रयास किया जा रहा है।
जो अपने पॉकेट खर्च और जन सहयोग से लगातार काम जारी है। उन्होंने बताया कि इस घाट को हम लोगों ने Bihar का सबसे ऊँचे दर्जे का राजघाट बनाने का काम कर रहे हैं, क्योंकि यह ऐतिहासिक तालाब है और यहाँ काफ़ी भीड़ होती है। यहाँ पर जो भी खर्च किए जा रहे हैं, यहाँ के युवा और मोहल्ले वासियों के सहयोग से हो रहे हैं। यह नहीं किसी योजना से हो रहा है और ना ही कोई सरकारी सहायता ली जा रही है। वही आर्टिस्ट प्रिंटर प्रकाश ने बताया कि यहाँ पर हम पेंटिंग के माध्यम से तरह तरह के पेंटिंग कर रहे हैं। इसमें भगवान बुद्ध, सूर्य देव, मन, राम मंदिर के साथ छठ पूजा से जुड़े विभिन्न चित्र को हम दर्शा रहे हैं। आइए आगे आपको सुनाते हैं क्या कहा गया इस संदर्भ में।
अटल उद्यान बेलीसराय घाट पे हम सभी खड़े हैं। लोक आस्था का पर्व छठ हम लोगों के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण है। उसी को लेकर के यह जो आपके सामने जो तस्वीर दिख रही है, यह सारे दीवालों पे कुछ कुछ हम लोग कलाकृतियाँ करने का प्रयास किए हैं। इस घाट को Bihar में सबसे भव्य घाट बनाने का प्रयास कर रहे हैं। समाज के जन सहयोग से विगत दस दिनों से यहाँ तक यहाँ पर लगातार लगातार काम चल रहा है और इस घाट को हम लोग Bihar में सबसे ऊँचे दर्जे का घाट इसको बनाने का प्रयास कर रहे हैं कि यहाँ पे काफ़ी भीड़ होती है, बहुत सारे लोग यहाँ आते हैं और इस घाट को मरोनम मनोरम बनाने का प्रयास हम सभी कर रहे हैं।
किस तरह से इसका काम हो रहा है?
यह आज हम लोग दस लोग हैं, एक समिति बनाए हुए हैं और आम जन के सहयोग से यह घाट, आप जितना जो देख रहे हैं ये पेंटिंग, ये फिर ये साफ सुथरा, ये सारा जन सहयोग से हो रहा है।
कोई योजना से नहीं।
किसी योजना से इसका ताल्लुकात नहीं है। हिंदू का महापर्व है और सभी जन सहयोग से ये काम चल रहा है। इसी बेलीसराय घाट में पे मेरा भी पूजा होता है, इसलिए हम लोग को यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा लगाव है।
कहाँ पे आप आए हैं क्या
सर हम अटल उद्यान छठ घाट के पास आए हुए हैं। हम पेंटिंग कर रहे हैं जिस पर तरह तरह के छठ का सूर्य भगवान ये सब लोग का फ़ोटो दर्शाया गया है। यहाँ के संस्था जो भी हैं हम लोग के लिए बहुत मर रहे हैं काम कर रहे हैं।
क्या क्या चीज़ का चित्र बनाए हैं?
यहाँ पर बुद्ध भगवान का फ़ोटो है सूर्य भगवान का फ़ोटो है राम मंदिर का फ़ोटो है छठ के उपलक्ष्य में कुछ फोटोएँ हैं अटल जी का फ़ोटो बन रहा है। आपको कोसी भरे हुए फ़ोटो बन रहे हैं महाभारत के ऊपर फ़ोटो बनाए हैं हमने। यही सब तो तरह तरह का फ़ोटो दर्शा रहे हैं।